दोस्तों आप देख रहे हैं क्वेश्चन पेपर विज्ञान का नाइन्थ क्लास का यूपी बोर्ड का, और ये जो पेपर हुआ है आपका ये तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को हुआ है। तीस ग्यारह यानी कि तीस नवंबर को, ठीक है, तीस नवंबर को आपका ये एग्ज़ाम हुआ है। तो चलिए इस क्वेश्चन पेपर को देख लेते हैं। कन्नौज डिस्ट्रिक्ट का ये क्वेश्चन पेपर है। आप भी चाहें तो अपना क्वेश्चन पेपर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है eight four six nine zero double two five six eight. इस नंबर पे आप हमें अपना क्वेश्चन पेपर सेंड कर सकते हैं। आपके भी क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशंस बना दिए जाएंगे। तो eight four six nine zero double two five six eight इस नंबर को नोट कर ले, आपके आने वाले फ्यूचर में काम आएगा। अर्धवार्षिक परीक्षा विज्ञान कक्षा नौ का सॉल्यूशन देख रहे हैं। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया, एक मनुष्य का पृथ्वी पर भार साठ न्यूटन है तो चंद्रमा चंद्रमा पर भार कितना होगा? तो जितना भी पृथ्वी पर भार होता है उसका एक बटे छः न्यूटन भार जो है वो होता है चंद्रमा पर। तो यहाँ पे साठ में है गुणा, तो साठ को छः से काटेंगे तो दस आ जाएगा। तो दस न्यूटन यानी कि साठ गुणा एक बटे छः करेंगे, एक बटे छः हिस्सा होता है, तो एक बटे छः को साठ से गुणा करेंगे तो आपका दस आ जाएगा। तो दस न्यूटन इसका जो आंसर हो जाएगा। तो चौथा ऑप्शन जो है इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन है, किसी वस्तु के द्रव्यमान एम, वेग वी और संवेग पी का जो संबंध होता है, तो संवेग का जो है हमारा फॉर्मूला होता है P equals to M V, ठीक है, मास इंटू वेलोसिटी। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर आपका पूछा गया, कोई कण त्रिज्या आर के वृत्ताकार पथ में गमन कर रहा है, अर्धवृत्त पूरा करने के पश्चात इसका विस्थापन कितना होगा? तो जैसे ये आपका कोई त्रिज्या, कोई कण है जो आर त्रिज्या है, आर त्रिज्या ये है, और इसके वृत्ताकार पथ में जब ये गमन करता है तो ये इस तरह से घूमते हुए इस तरह से आ जाता है, आधा ही घूमता है। यहाँ पर अर्धवृत्त पूरा करने पर इसकी जो है विस्थापन कितना होगा? विस्थापन होता है सीधी की सीधी दूरी, ये वाली दूरी नहीं होती है, सीधी की सीधी लंबवत दूरी बोलते हैं। और लंबवत दूरी जो है आपको आर दिया हुआ है, आर दिया हुआ है और आर का डबल हो जाएगा क्योंकि आर आधा होता है और आर का इधर आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा टू आर, यानी कि ये आपका अर्धवृत्त था, इसका आर इतना था, और जब ये यहाँ से ट्रेवल करके यहाँ पहुँचा आधे वृत्त पे तो यहाँ रुक गया, तो यहाँ पर इसकी पूरी डिस्टेंस इस तरह से लंबवत नापी जाती है, तो कि आर ये है, आर ये है, तो दो आर हो जाएगा इसका आंसर थर्ड। इसके बाद में वेग के परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं, चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। न्यूटन के गति का तृतीयक नियम जो है वो बोलता है कि क्रिया का जो है प्रतिक्रिया नियम होता है, ठीक है, यानी कि जो भी क्रिया की जाएगी उसकी एक प्रतिक्रिया होती है उसके अपोजिट डायरेक्शन में, न्यूटन का तृतीयक नियम ये कहता है। पास्कल किसका मात्रक है? पास्कल जो है दाब का यानी कि प्रेशर का मात्रक है। इसके बाद में सार्वत्रिक गुणांक नियतांक का मात्रक कौन सा है? तो जो आपका यूनिवर्सल कांस्टेंट है ग्रेविटेशन का, उसका होता है newton metre square per kilogram square. उसके बाद में आपका तीस नंबर, आठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया, इसमें तीन सौ केल्विन तापमान का सेल्सियस इकाई में मान बताना है तो जो भी के, केल्विन तापमान होता है उसमें से माइनस दो सौ तिहत्तर कर देते हैं। तो यहाँ तीन सौ है, तीन सौ में से माइनस दो सौ तिहत्तर आपको करना है। तो दो सौ तिहत्तर माइनस करोगे तो आपका आ जाएगा सत्ताईस डिग्री। तो सत्ताईस इसका सही मान हो जाएगा। तो सी ऑप्शन यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विलयन किस प्रकार का मिश्रण है? तो विलयन जो है आपका समांगी मिश्रण है। इसमें आंसर में हमने टिक नहीं लगाया तो आंसर हम टिक कर देते हैं अभी, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपका विलयन जो होता है वो कौन सा मिश्रण होता है? संगामी समांगी मिश्रण होता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद दसवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया निम्न में से कौन यौगिक, कौन सा यौगिक है? तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये यौगिक होता है। शुष्क बर्फ़ क्या है? तो शुष्क बर्फ़ जो है वो आपका ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को हम जो है आइस बोलते हैं। कौन सा आइस? आपका ड्राई आइस। उसके बाद बारहवां नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु कमरे के तापमान पे द्रव्य अवस्था में होती है? तो पारा जो है वो द्रव्य अवस्था में पाई जाती है। तेरह नंबर जो क्वेश्चन है, किस ताप पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? तो चार डिग्री यानी कि three point nine degree centigrade के आसपास, थ्री पॉइंट नाइन को हम लगभग चार डिग्री बोलते हैं। तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर घनत्व जो है उसका जो है डेंसिटी जल की वो अधिक हो जाती है। इसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन है, कोशिका की खोज किसने की थी? तो सभी को पता होगा रॉबर्ट हुक ने की थी। और राइबोसोम का कार्य क्या है? तो राइबोसोम काम क्या करता है? प्रोटीन संश्लेषण का। राइबोसोम में पाए जाते हैं तो क्या इसमें सॉरी लाइसोसोम में क्या पाए जाते हैं? तो लाइसोसोम में पाचक एंजाइम जितने भी हैं वो सारे के सारे पाए जाते हैं। इसके बाद में ऑक्सी श्वसन जो होता है वो किसमें होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। उसके बाद अठारह नंबर क्वेश्चन है, कोशिकाओं के भिन्न विभिन्न जैविक कार्यों के लिए ऊर्जा का उत्पादन कहाँ होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। उन्नीस नंबर है, वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई जो है जाति है, यहाँ पे प्रजाति लिखी है, एक्चुअली में जाति होती है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रजाति को भी हम काउंट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें हम बात करें बीस नंबर में, तो गुणसूत्र की संरचना किससे होती है? तो डीएनए से और प्रोटीन से, दोनों से होती है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भौतिक विज्ञान की बात करें तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया, इसमें एमसीक्यू नहीं पूछे गए, इसमें डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया, एमसीक्यू जितने भी थे ऊपर थे। वेग किसे कहते हैं, सूत्र और मात्रक आपको लिखना है। उसके बाद में बल की परिभाषा और मात्रक बताना है। ग पार्ट में पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का मान आपको लिखना है। बाईस नंबर जो क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी विरामावस्था से चलना प्रारंभ करती है और पाँच मिनट में बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा का वेग प्राप्त कर लेती है। इसका मान माना इसका त्वरण समान है तो त्वरण और इसका वेग को प्राप्त करने के लिए रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी का परिकलन यानी कि आपको बताना है। अथवा में अगर आप ये नहीं करना चाहते थे तो ये कर सकते थे, एक वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर मापने पे दस न्यूटन आता है तो इसका भार चंद्रमा की सतह पे मापने पर कितना होगा? तो दस न्यूटन है तो दस गुणा में एक बटे छः कर देंगे तो यहाँ पे आपका दो या छः और दो पंजे दस और पाँच बटे तीन और पाँच बटे तीन को आप जब डिवाइड करोगे तो अप्रोक्सीमेटली पाँच तीन एकम तीन और तीन छिंग अठारह, वन पॉइंट सिक्स कुछ समथिंग आएगा, आप इसको निकाल सकते हो। मैंने अभी ऊपर आपको बताया है।
तेईस नंबर क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक एवं गुरुत्वीय त्वरण में संबंध का सूत्र आपको निगमन करना है, जो कि मैंने आपके मॉडल पेपर में कराया था ये क्वेश्चन को। पाँच न्यूटन का बल किसी द्रव्यमान m1 को 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण देता है तथा द्रव्यमान m2 को 20 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण देता है। अगर दोनों द्रव्यमानों को एक साथ मिला दिया जाए तो इस बल के द्वारा कितना त्वरण आपको मिलेगा, ये आपको बताना है। चौबीस नंबर है, न्यूटन के गति के नियमों का विस्तृत वर्णन करना है आपको, यानी कि तीनों नियम बताने हैं। अथवा में है न्यूटन की गति के समीकरणों को आपको निकालना है कि समीकरण कैसे कैसे आए हैं, तो आपको सबसे अच्छा है कि आप नियमों को विस्तृत बताएं। उसके बाद में रसायन विज्ञान के क्वेश्चंस आए हुए हैं। तत्व की परिभाषा उदाहरण सहित लिखनी है। ख पार्ट में रासायनिक परिवर्तन के दो दो उदाहरण लिखने हैं। ग पार्ट में है ठोस अवस्था की परिभाषा सह उदाहरण लिखनी है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है क, इसमें मिश्रण किसे कहते हैं, मिश्रण के प्रकारों का वर्णन करना है। ख पार्ट है गलनांक और क्वथनांक की परिभाषा आपको लिखनी है। इसके बाद में सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है पदार्थ की अवस्थाओं का विस्तृत वर्णन आपको करना है। अथवा में है इसमें निलंबन किसे कहते हैं, निलंबन के गुणधर्मों का वर्णन आपको करना है। इसके बाद आता है आपका जीव विज्ञान। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है परासरण और विसरण की परिभाषा आपको बतानी है। सक्रिय और निष्क्रिय परिवहन की परिभाषा आपको बतानी है। इसके बाद में प्रो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका में आपको अंतर बताना है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है लाइसोसोम और आत्मघाती थैली, लाइसोसोम को आत्मघाती थैली क्यों कहा जाता है ये आपको बताना है। उसके बाद में आपका नेक्स्ट है अर्धसूत्री विभाजन मेसोस के बारे में आपको समझाना है। तीसरा नंबर है माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक संरचना का चित्र बनाकर वर्णन करना है। अथवा में है इसका हरित लवक की संरचना बनाकर प्लास्टी प्लास्टिड्स के बारे में विस्तृत चर्चा करनी है, उसके बारे में आपको बताना है। तो ये था आपका कन्नौज का जो पेपर हुआ था तीस तारीख को साइंस का, उसके हमने उत्तर देखे। तीस ग्यारह का ये पेपर है आपका, कन्नौज का है ये। तो आप अपने पेपर भी हमें भेज सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया है व्हाट्सएप नंबर पे, तो उसका भी सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी। Thank you very much, have a good day.